Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Realty Media. मैं हूं आपके साथ राकेश सिंह। स्वागत है आपका Realty Media के एक और एपिसोड में। और आज मैं मौजूद हूं MCG के टाउन प्लानिंग डिपार्टमेंट में और मेरे साथ मौजूद हैं senior town planner Sudhir ji. स्वागत है सुधीर जी आपका मेरे शो में। सुधीर जी से हम जानने आए हैं, आज समाधान कैंप लगाया है टाउन प्लानिंग डिपार्टमेंट ने, तो इस कैंप को क्यों ऑर्गेनाइज करा गया था और इसके लक्ष्य क्या था?
समाधान कैंप हमने इसलिए लगाया है कि बिल्डिंग प्लान एक बहुत बड़ी समस्या होती है सभी म्यूनसिपल कॉरपोरेशंस में या डेवलपमेंट अथॉरिटी में, और लोग सेटिस्फाई नहीं होते कि उनके बिल्डिंग प्लान पास नहीं हो रहे हैं, वो लेट हो रहे हैं, उनमें कहीं कहीं करप्शन की भी बू आती है कि कुछ गड़बड़ भी हो रही है। तो कमिश्नर सर ने हमारे ने बिल्कुल स्ट्रिक्टली फॉलोअप करवाया है। हरियाणा गवर्नमेंट का भी इंडेवर है कि बिल्डिंग प्लान ऑनलाइन ही पास किए जाने चाहिए। तो हमने एक अपनी सॉफ्टवेयर बनाई है, इसमें कोई भी कहीं भी ह्यूमन हैंड इन्वॉल्व नहीं होता। आप घर बैठ के आर्किटेक्ट या आपका बिल्डिंग प्लान का जो भी ओनर है वो अपना बिल्डिंग प्लान अपलोड कर देता है। टाइम लिमिट हमने डिसाइड की हुई है, कोई किसी का में तीन दिन के लिए रहता है, किसी के पास सेवन डेज़ के लिए रहता है। और इस तरह से चैनल पार करता हुआ है बिल्डिंग प्लान हम कोशिश करते हैं कि ट्वेंटी वन डेज़ में हम लोगों को दे दें कमिश्नर से अप्रूव करवा के। तो कैंप इसलिए लगवाया क्योंकि हमने नया नया शुरू किया है, हमें लग रहा था हो सकता है सॉफ्टवेयर को समझने में कहीं कोई दिक्कत आ रही हो या और किसी तरह की कोई तकनीकी दृष्टि से अगर कोई प्रॉब्लम है लोगों को तो वो आके यहाँ पे हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं। तो अभी तो
सर, कैंप में लोगों का रुझान कैसा है, मतलब आ रहे हैं लोग?
हाँ, कैंप में मैंने देखा है लोगों का रुझान थोड़ा कम है, तो मुझे भी आश्चर्य लगा कि लोग क्यों नहीं आ रहे हैं। फिर बाद में जब लोगों से पता किया तो पता चला वो कह रहे हैं जी हम वैसे ही सेटिस्फाई हैं, हमें कोई डिले हो ही नहीं रहा तो हम किस लिए आएंगे। क्योंकि हमारे यहाँ ऐसा है कि जब भी कभी आपका बिल्डिंग प्लान एक स्टेज पास करता है तो वो ऑटोमेटिकली एक एसएमएस ट्रिगर हो जाता है कि आपकी फाइल जेई के पास गई है, आपकी फाइल ड्राफ्ट्समैन के पास में गई है, आपकी फाइल टाउन प्लानर के पास में गई है। तो उसमें फिर आपका संतुष्टि रहती है कि हाँ भाई मेरी फाइल चल रही है। नहीं चलती है तो आप खुद इंक्वायरी कर सकते हैं फ़ोन करके कि भाई आपके पास में फाइल है, आपने क्यों नहीं दिया। वैसे भी हमने ऑटो स्वीप किया हुआ है, अगर सेवन डेज़ में एक अधिकारी या कर्मचारी काम नहीं करता है तो उसकी फाइल ऑटो स्विच हो जाती है। फिर उस फाइल में उसके कारण जो गलतियां या कमियां रह गई होती हैं उसके लिए वही रिस्पॉन्सिबल होता है और हम बिल्डिंग प्लान को पास कर देते हैं।
जब ये चीज़ें ऑनलाइन हो गई हैं तो मेरे ख्याल से इसमें करप्शन काफ़ी कम हो गया होगा, इसमें जिम्मेदारी हो गई होगी एक शख्स की, एक अफसर की।
हाँ, जिम्मेदारियां तो हमेशा से ही अफसरों की रहती हैं, पर इसमें एक ऐसी बात हो गई है कि चूंकि आप किसी से मिल ही नहीं रहे हो, जब आपका कोई ह्यूमन टच ही नहीं आ रहा है तो आप किस, कौन आपसे ब्राइब मांगेगा और आप किसको ब्राइब दोगे, तो एक वो वाली बात इसमें आ जाती है। तो कोशिश यही है कि करप्शन लेस ट्रांसपेरेंसी के साथ में हम लोग काम कर सकें। और बिल्डिंग प्लान जैसी चीज़ है जो कि एक मूलभूत आवश्यकताओं में आती है, लोगों के मकान बनाने का हर एक का एक सपना होता है। तो मुझे लगता है कि बिल्डिंग प्लान पास करने में हमने देरी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मकान बनाने में तो अगले को खुद देरी होती है और कंप्लीशन सर्टिफिकेट फिर हम लोग हर चीज़ देख परख के देते हैं। पर बिल्डिंग प्लान का मेरा मानना है कि जैसे ही आएगा हम उसका बिल्डिंग प्लान दे देंगे उसको।
पहले के मुकाबले अब फिर इसमें रफ्तार भी आ गई होगी, चीज़ें इंटरनेट पे हो गई है, सारा ऑनलाइन प्रोसीजर हो गया है। तो
देखिए जी, रफ्तार के बारे में थोड़ी सी दिक्कत है क्योंकि जो लोग हैं वो पेपर्स अपलोड नहीं कर रहे हैं। हमें जितने निर्धारित पेपर चाहिए होते हैं, हालांकि हमारी चेकलिस्ट भी वेबसाइट पे अवेलेबल है, उसके बाद में लोग पेपर अपलोड नहीं करते। जो पेपर अपलोड करते हैं वो पूरे नहीं होते। जैसे रजिस्ट्री हुई, बहुत से लोग क्या करते हैं, रजिस्ट्री का एक पेपर लगा दिया, दूसरे पेपर नहीं लगाए, या तकनीकी दृष्टि से भी पेपर्स में कुछ कमी रह जाती है, तो फिर वो बिल्डिंग प्लान उनके पास में वापस जाता है और वापस जाने के बाद में फिर पुरानी उसी चैनल से हमारे पास में आता है। तो वो हम लोगों ने एक हमें कमी पता चली है, वो हम सॉफ्टवेयर को इम्प्रूव करवा रहे हैं कि जो फाइलें ऑब्जेक्शंस में जाएंगी वो जो चैनल्स को पार कर चुकी होंगी उन पर नहीं जाएंगी, वो वो फिर सीधी जो चैनल उन्होंने पार नहीं करी होंगी वो वहाँ पर ही आएंगी। तो वो हम लोग इम्प्रूव करवा रहे हैं, उससे गति थोड़ी सी और बढ़ जाएगी।
पहले क्या समाधान कैंप होते थे, ऑर्गेनाइज करे जाते थे, या अभी ये आपने आने के बाद ये ट्रेंड चेंज करा है?
नहीं, मेरे आने के बाद ही मैंने यहाँ शुरू करवाया है और नगर निगम का चूँकि एक ही है कि हमने सबसे बेहतर सुविधाएं देनी है, तो बिल्डिंग प्लान पास करके देना भी उन सुविधाओं में से एक आता है जो हमारे राइट टू सर्विस एक्ट के तहत भी कवर होता है। तो इसीलिए हम लोग समाधान कैंप पहले भी लगाते रहे। पहले हमारे पास काफ़ी सारे लोग आया करते थे क्योंकि लोगों के पास में एसएमएस से जानने का या ट्रैकिंग करने का ऑनलाइन ऑप्शन अवेलेबल नहीं था, तो सिवाय हमारे ऑफिस में चक्कर लगाने का उसका दूसरा ऑप्शन बचता नहीं था। वो ड्राफ्ट्समैनों के पास में आते थे, जेई के पास में आते थे। तो पहले हमारे समाधान कैंप में काफ़ी लोग आते थे, पर आज मैं देख रहा हूँ कि पूरे दिन भर में बैठे हुए हैं हम लोग और मुश्किल से दस लोग आए हैं। आपसे भी कुछ लोग शायद मिल के गए हैं, उन्होंने आपको बताया होगा कि उनका क्या एक्सपीरियंस रहा है। तो बट हमारी कोशिश यही है कि लोगों को तकलीफ़ ना हो, जल्दी से जल्दी उनके काम हो जाए, बशर्ते कि उनके पेपर कंप्लीट हों। तो मेरा ये सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि जब भी कभी आप बिल्डिंग प्लान दे रहे हैं या कोई भी परमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एक बार चेक लिस्ट से ये ज़रूर देख लें कि जो भी पेपर्स हैं रिक्विजिट वो आपने दिए हैं या नहीं दिए हैं।
समाधान कैंपों में लोगों का रुझान कम हो रहा है, लेकिन ये एक अच्छी खबर है क्योंकि लोगों को ऑनलाइन चीज़ें समझ में आ रही हैं, ऑनलाइन चीज़ें रफ्तार से हो रही हैं और ज़्यादा पारदर्शिता से हो रही हैं, जिसके अंदर करप्शन भी घट रहा है। तो ये हमारे लिए मुझे लगता है कि एक अच्छी खबर है, MCG के लिए भी एक बहुत अच्छी खबर है और आपकी इस पहल के लिए Realty Media की तरफ से आपको शुभकामनाएं।
हमारे लिए बहुत अच्छी खबर है कि लोग वहाँ पर कम आ रहे हैं। Thank you very much जी, और शुभ शुभकामनाएं हैं आपके चैनल को कि आप इसी तरह से लोगों को जागरूक करते रहें और लोगों को बिल्कुल ही आने की ज़रूरत ना पड़े। हम लोग तो पेपरलेस ऑफिस बनाना चाहते हैं ताकि लोग घर बैठे सारी समस्याओं को समाधान किया जा सके।
टाउन प्लानिंग डिपार्टमेंट का एक बहुत सराहनीय कदम है जो इन्होंने कैंप लगाया, ये भी सराहनीय है। और इससे पहले जो सारा मामला इन्होंने इंटरनेट पे कर दिया, सारा, सारी चीज़ें ऑनलाइन हो गई हैं। आपको अपना प्लान पास करवाने के लिए ऑनलाइन वेबसाइट पे ही करना है, आप अपने घर से कर सकते हैं। आपके एक तो इसमें समय की बचत होगी, दूसरा करप्शन कम हो रहा है और आपकी फ़ाइल किसके पास है ये आपको पता चल जाएगी। ये सारी बातें आज हमें बताई सीनियर टाउन प्लानर सुधीर जी ने, इसलिए इनका शुक्रिया। आप देख रहे थे Realty Media, राकेश सिंह के साथ कैमरा पर्सन हर्षित चौधरी की रिपोर्ट।